हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं पुराने सॉक्स का बहुत ही अच्छी तरीके से यूज़ करने वाली हूँ। तो चलिए सबसे पहला जो यूज़ है मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने लिए हैं ये ब्लू कलर के सॉक्स हैं मेरे पास और इनका जो फैब्रिक है वो कॉटन है। तो अभी मैंने ये आप देख सकते हैं कि एक पेयर लिया है शू का। तो फ्रेंड्स जब हम कहीं भी ट्रैवल कर, करते हैं हफ़्ते दस दिन के लिए कहीं भी जाते हैं घूमने के लिए तो क्या होता है कि हम कोशिश करते हैं कि एक से ज़्यादा अपना जो फुटवियर है वो रखें। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि इस तरीके के जो सॉक्स आप यूज़ नहीं करते हैं उन सॉक्स को लीजिए और इस तरीके से आप अपने शूज़ जो भी आपको रखने हों तो आप उन्हें इस तरीके से कवर करके और अपने लगेज के साथ आराम से रख सकते हैं। तो अगर लगेज में रखिए या फिर अपनी शू रैक में, जैसे आप विंटर्स में जो शूज़ यूज नहीं करते उन्हें भी आप रख सकते हैं। सेकंड है फ्रेंड्स, ये भी मेरे पास एक जोड़ी सॉक्स हैं। तो क्या होता है कि इस तरह के जो स्लीपर हमारी होती हैं, बाथरूम स्लीपर, तो सर्दियों के दिनों में क्या होता है काफ़ी कड़ी हो जाती हैं। जब हम उन्हें ऐसे ही पहनते हैं तो वो पैरों में चुभती हैं। तो उसके लिए मैंने सोचा कि इनको थोड़ा सा हम विंटर का लुक दें। तो मैंने एक जोड़ी पुराने सॉक्स लिए हैं, उनको पंजे की साइड से इस तरीके से अंदर के साइड इनको इंसर्ट करेंगे और उसके बाद जो बाकी का पोर्शन है पीछे वाला सॉक्स का, उसे इसके ऊपर से इस तरीके से पूरी स्लीपर के ऊपर रैप कर देंगे। इस तरीके से पूरा नीचे तक इसको ले आएंगे। तो ये अभी आपको ऐसा लग रहा है, बट जब आप इसे पैरों में पहनेंगे तो ये अपनी शेप ले लेगा और एक बहुत ही अच्छा हमारा स्लीपर विंटर के लिए तैयार हो गया है। तो अब इन स्लीपर को आप विंटर्स में आ, अपनी किचन में, अपने घर में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, बेडरूम में कहीं भी ले जाइए और ये आपके पैरों को वार्म भी रखेंगे और और एक अच्छा भी नया लुक देंगे। तो इस तरीके से अपने पुराने स्लीपर्स को एक नया लुक दे सकते हैं, उन्हें इस तरीके से विंटर्स के लिए रेडी कर सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, एक और पेयर है वूलन सॉक्स का। तो मैंने क्या किया है कि मैंने लिया है एक पाइपर और इन सॉक्स को मैं इस तरीके से उल्टे साइड से इसमें डालूंगी।
और इसका जो बाकी का पोर्शन है सॉक्स का, उसे इस तरीके से इसके ऊपर से फिर से एक बार रैप कर देंगे नीचे के साइड। तो ये डबल स्पेस सॉक्स मैंने लगा दिया है। तो दोनों साइड इसी तरीके से दोनों सॉक्स लगा दें वाइपर के ऊपर। और उसके बाद क्या किया है कि मैंने ली है यहाँ पर बड़ी वाली सेफ्टी पिन और उसके बाद इसमें मैं दोनों साइड इस तरीके से एक एक पिन लगा दूँगी, जिससे कि जब भी ये हम यूज़ करने के बाद जब भी इनको वॉश करना हो तो आप पिन निकाल कर इन्हें वॉश कर सकते हैं सॉक्स को। तो देखिए ये मैंने बहुत ही अच्छा सा एक डस्टर बना के तैयार किया है। चाहे आप इससे अपने एसी की क्लीनिंग कर सकते हैं या वॉल को क्लीन कर सकते हैं, वॉल पर जो डस्ट वगैरह जैसे आ जाती है उसे क्लीन कर सकते हैं, या फिर अपनी जो अलमीरा होती हैं, वार्डरोब होती हैं, तो उसमें क्या है कि ऊपर तक हमारा हाथ नहीं जाता है, तो इस तरीके से आप उसे क्लीन कर सकते हैं। नेक्स्ट मेरे पास ये बेली शूज़ हैं जो कि काफ़ी पुराने हैं और मैं काफ़ी टाइम से इन्हें यूज़ नहीं करती क्योंकि ये पहनने में पैरों में चुभते हैं और जब मैं चलती हूँ तो ये काफ़ी आवाज़ भी करते हैं, तो इसलिए मेरे को पसंद नहीं है। तो मैं इन्हें एक नया लुक देने वाली हूँ और वो भी पुराने सॉक्स का यूज़ करके। तो मैंने लिए हैं यहाँ पर ये ब्लू कलर के सॉक्स और मैं क्या करूँगी कि इनके ऊपर इसको इस तरीके से रैप कर दूँगी पूरे सॉक्स को। तो मैंने इसको इसके ऊपर पूरा अच्छे से कवर कर दिया है और दोनों को मैंने कवर कर दिया है। और अब क्या करेंगे कि बीचों बिल्कुल बीचों बीच इसमें एक कट लगाएंगे और कट को हमें आगे तक लगाना है, तो इस तरीके से। और अब क्या करेंगे कि इसको हम देखेंगे कि चारों तरफ से मतलब पूरा इसको देखेंगे कि अच्छे से फोल्ड हो पा रहा है। और उसके बाद हमने पीछे का भी मेज़रमेंट कर लिया है। उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा सॉक्स है उसे हम कट कर देंगे। तो ये थोड़ा सा पार्ट मैंने कट किया है और अब इसको हम अच्छे से एक बार देखेंगे कि ये अंदर के साइड इसको इस तरीके से फोल्ड करके, तो पहले हम इसको देख लेते हैं पूरा इसका मेज़रमेंट। तो ये पूरा अच्छे से अंदर के साइड कवर हो पा रहा है और हम दोनों को इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो आ, मैंने दोनों शूज़ को इसी तरीके से कट कर लिया है और जो एक्स्ट्रा इसका सॉक्स बचा हुआ है उसे मैंने रख दिया है क्योंकि उसे उसका भी हम यूज़ करेंगे। तो अब क्या करेंगे कि मैंने लिया है ग्लू गन और ग्लू गन की हेल्प से इस सॉक्स को हम अंदर के साइड अच्छे से थोड़ा खींच कर, जिससे कि फिनिशिंग आए, कहीं भी कोई सलवटें ना आए तो इस तरीके से अच्छे से इसको हम अंदर के साइड चिपका देंगे। तो ग्लू गन इसके लिए बेस्ट है क्योंकि ये इंस्टेंट चीज़ों को चिपका देती है। तो मैं ग्लू गन की हेल्प से इसको पूरा अच्छे से अंदर के साइड, आगे पीछे सभी साइड से मैं इसको अंदर के साइड इसको चिपका देंगे। और अब इसका पीछे वाला पार्ट इसे भी हम थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे इस तरीके से और उसे भी हम अंदर के साइड ग्लू गन की हेल्प से लगा देंगे इस तरीके से। तो ये हमारा शू बनके तैयार है और दोनों मतलब बनके तैयार हो गए हैं, आप देख सकते हैं। और काफ़ी फिनिशिंग है, काफ़ी सुंदर लग रहे हैं और जो इसका लुक है वो भी काफ़ी अच्छा हो गया है अभी। तो कलर तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि इस कलर की मेरे पास एक ड्रेस है और उसके साथ ये बहुत सुंदर लगेंगे पहनकर। तो मैं आपको इन्हें पहनकर दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सुंदर से शू बनके तैयार हो गए हैं और अब अभी ये इतना आवाज़ भी नहीं कर रहे हैं जितना कि पहले करते थे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने बहुत ही सुंदर से एक शू बेली शूज़ बना के तैयार किए हैं। तो फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा मेरा ये DIY। तो ये देख सकते हैं ब्लू कलर की ड्रेस है जिसके साथ मैंने इनको वेयर किया है। तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि ये DIY आपको कैसा लगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट एक और मैंने शू सॉरी सॉक्स लिए हैं, एक जोड़ी और सॉक्स लिए हैं पुराने। और इनको हम क्या करेंगे कि अपने हाथों पर इस तरीके से आ, डाल लेंगे आ, दोनों हाथों पे दोनों सॉक्स को। और मैं इनका यूज़ करने वाली हूँ एक बहुत अच्छे तरीके से, जिससे कि आपको काम करने में बहुत आसानी होने वाली है। जब भी आप घर में डस्टिंग करते हैं, कोई भी चीज़ को इस तरीके से क्लीन करना होता है तो आप इस तरीके से पुराने सॉक्स को पहनिए। इससे क्या होगा कि आपके हाथ भी गंदे नहीं होंगे, आपकी क्लीनिंग भी हो जाएगी और पुराने सॉक्स का बहुत अच्छे तरीके से यूज़ भी हो जाएगा। तो जब भी आप क्लीनिंग करें, पुराने सॉक्स को इस तरीके से अपने हाथों पर लगा सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं जितनी भी डस्ट थी, जितनी भी आ, मिट्टी थी, वो सारी सॉक्स में चिपक गई है और अब हम इन्हें क्लीन करके फिर से इनका यूज़ कर सकते हैं।
एक मेरे पास ये डस्टर का फ्रेम है जिसका कि जो नीचे वाला कपड़ा था वो ख़राब हो गया, फट गया था। तो ये पूरा फ्रेम है जो मूवेबल डस्टर होते हैं।
फ्लोर क्लीन करने वाले, तो ये वो है। तो मैं क्या करूँगी, मैंने यहाँ पर भी पुराने सॉक्स का यूज़ किया है और ये पुराने सॉक्स को मैं इसके ऊपर इस तरीके से डबल करके ही चढ़ा दूँगी दोनों साइड। तो इस तरीके से आप इसके ऊपर इसे कवर कर दें। तो दोनों साइड मैंने दोनों सॉक्स को लगा दिया है। उसके बाद सेम वैसे ही मैं एक एक सेफ्टी पिन लगा दूँगी, क्योंकि मुझे वॉश करना होता है तो काफ़ी मतलब आसान रहता है इन्हें क्लीन करना। तो आप चाहे तो इसमें सुई से टाका भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से पिन लगा दिया है। अब आप देख सकते हैं कि इसका बहुत ही अच्छा यूज़ है कि आप, सबसे अच्छी बात है कि मूवेबल है ये, लेफ़्ट राइट जहां आप ले जाना चाहें ले जा सकते हैं। और उसके बाद क्या है कि जो डाउन टेबल्स हमारी होती हैं, डाउन फर्नीचर होता है, जैसे बेड आपके काफ़ी अभी नीचे वाले होते हैं तो उसके नीचे ना तो मोप जा पाता है ठीक से और क्लीनिंग नहीं हो पाती है। तो इससे आप जहाँ जी चाहे जितना डीप चाहें आप क्लीनिंग कर सकते हैं। बेड के सारे मतलब बेड के नीचे से सारी डस्ट आप क्लीन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप डस्टर बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.